Hello everyone, मेरा नाम rajeev है और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ डेटा टाइप के बारे में। सो, स्टार्ट करते हैं। What is data type? Data type होता क्या है? सो, अगर मैं इसका एक सिंपल डेफिनेशन लिखूं डेटा टाइप का, so data type define the scope of values, scope of values a variable can hold, a variable can hold. Okay, so अगर डेफिनेशन का मतलब नहीं समझ में आया, सो डेटा टाइप से डिफाइन करता है कि किसी भी वेरिएबल के अंदर कौन सी सेट ऑफ वैल्यूज, यहाँ पे स्कोप की जगह हम सेट लिख सकते हैं, set of values a variable can hold, right. So data type define the set of values a variable can hold. जैसे एग्जांपल, सपोज मैंने लिखा int x, right? तो x के पहले मैंने int का यूज किया। Int क्या है? एक डेटा टाइप है। सो int यहाँ पे डिफाइन कर रहा है कि x के अंदर सिर्फ हम इंटीजर सेट ऑफ डेटा को स्टोर कर सकते हैं। तो इंटीजर क्या होता है? कोई भी नेगेटिव नंबर, जीरो एंड कोई भी पॉजिटिव नंबर, मतलब इन शॉर्ट कोई भी नंबर, चाहे वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो या जीरो हो, उसमें पॉइंट नहीं होना चाहिए। उन सारे नंबर्स को हम क्या बोलते हैं? इंटीजर। सो यहाँ पे int data type x को ये बता रहा है कि इस x के अंदर सिर्फ हम इंटीजर्स को स्टोर कर सकते हैं। So I hope definition clear हो गया होगा। Data type define the scope of values a variable can hold, right. अब हमारे डेटा टाइप दो तरीके को होते हैं। हमारा जो डेटा टाइप है वो दो तरीके का होता है। कौन कौन सा? सबसे पहला primitive data type, primitive data type जिसके बारे में हम डिटेल में अभी बात करने वाले हैं। एंड सेकंड होता है हमारा non primitive data type, non primitive data type. So non primitive data type के बारे में आज हम लोग बहुत डिटेल में नहीं बात करने वाले हैं। आने वाले वीडियोस में मैं नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप के बारे में भी बहुत डिटेल में बात करूंगा। सो, मैं शॉर्ट में नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप को पहले बता देता हूं। नॉन प्रिमिटिव, ओके, पहले प्रिमिटिव डेटा टाइप हम देख लेते हैं, राइट। सो क्या होता है primitive data type? So first हमारा primitive data type, primitive data type. So क्या है हमारा primitive data type? Primitive data type मतलब ऐसे डेटा टाइप जो पहले से डिफाइन है java में, पहले से बने बनाए हमको मिले हैं। तो इसका डेफिनेशन होगा primitive data types, मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूं, are the predefined Predefined और fundamental data types, fundamental data types in Java, right? So ऐसे डेटा टाइप जो Java में हमें पहले से बने बनाए मिले हैं, ठीक है, उनको हम क्या बोलते हैं? primitive data type बोलते हैं। अब Java में total 8 primitive data types हैं। There are total eight, total 8 primitive data types in Java. अब ये 8 primitive data type कौन कौन से हैं, मैं उन सबका बारी बारी नाम देखता हूं। तो सबसे पहला है हमारा INT, सेकंड है हमारा बाइट, थर्ड है हमारा शॉर्ट एंड फोर्थ है हमारा लॉन्ग, L O N G। और ये चारों डेटा टाइप इंटीजर के लिए यूज होते हैं, ठीक है। मतलब अगर किसी वेरिएबल में हमें इंटीजर स्टोर करना है तो उसके लिए हम INT का भी यूज कर सकते हैं, बाइट का भी, शॉर्ट का भी, लॉन्ग का भी। ओके, सो एक ऑब्वियस सा क्वेश्चन माइंड में आया होगा कि एक ही काम के लिए चार डेटा टाइप क्यों दिए हैं, तो अभी हम इसके बारे में देखते हैं, ठीक है। पहले मैं एक इसका एग्जांपल दिखा देता हूं इंटीजर डेटा टाइप का। सो, जैसे हमारा विजुअल स्टूडियो कोड है, सपोज हमें एक वेरिएबल लेना है जिसमें इंटीजर स्टोर करना है, तो हम उस वेरिएबल के पहले क्या लिख सकते हैं, INT x, ठीक है, और फिर x में हम कोई भी इंटीजर जैसे 10 स्टोर करना है कर सकते हैं, ठीक। इसके अलावा और क्या यूज कर सकते हैं, अगर इंटीजर करना है हमें स्टोर तो बाइट का भी यूज कर सकते हैं, जैसे बाइट y, और y में हम चाहें तो जो भी डेटा y में जो भी इंटीजर स्टोर करना हो वो कर सकते हैं। इसके अलावा हम किसका यूज कर सकते हैं, लॉन्ग का। सो लॉन्ग सपोज l, अब हम सेम लाइन में भी वैल्यू स्टोर कर सकते हैं, अलग लाइन में जरूरी नहीं है। तो long l assign with, suppose हमें 56 स्टोर करना है, सो 56, ओके। उसी तरीके से हम शॉर्ट का भी यूज कर सकते हैं, जैसे शॉर्ट सपोज वेरिएबल में s, इसमें कोई इंटीजर स्टोर करना है जैसे 98, सो हम उसको स्टोर कर सकते हैं। सो आई होप इतना क्लियर हो गया होगा कि INT, बाइट, लॉन्ग और शॉर्ट चारों सेम काम करते हैं, सेम वर्क के लिए हैं। सो क्वेश्चन आएगा कि भाई ये एक ही काम के लिए चार क्यों दिए हुए हैं, तो मैं शॉर्ट में इसका रीजन बताता हूं, डिटेल में अगले वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। सो बेसिकली अगर इसका हम ऑर्डर देखें तो सबसे पहले आता है हमारा, सॉरी मैं एक कमेंट यहां पे कर देता हूं, सबसे पहले आता है हमारा बाइट, जिसका रेंज बहुत कम होता है। इसका रेंज होता है minus one twenty eight to plus one twenty seven, यानी अगर आपको माइनस वन ट्वेंटी एट से लेके प्लस वन ट्वेंटी सेवन के बीच का नंबर स्टोर करना है तो आप बाइट टाइप के वेरिएबल में स्टोर कर सकते हो। जैसे y जो है हमारा, अगर y में आप 128 के ऊपर का कोई नंबर स्टोर करोगे जैसे 290, तो क्या होगा, स्टोर नहीं होगा, या तो गलत आउटपुट आ जाएगा या तो एरर आ जाएगा, ठीक है।
तो बेसिकली बाइट का मोटिव ये है कि अगर छोटा नंबर स्टोर करना है तो बाइट का यूज करो, ये रैम पे कम रिसोर्स लेगा। अब ये कैसे होगा मैं अगले वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। उसी तरीके से अगर इस रेंज से बड़ा नंबर स्टोर करना है तो उसके लिए है हमारा शॉर्ट, S H O R T। Short का रेंज है 32768, ये माइनस में होगा, minus three two seven six eight, sorry two three two seven, sorry three two seven six seven, okay. तो ये हमारा शॉर्ट का रेंज है, मतलब अगर इस रेंज से ऊपर का नंबर स्टोर करना है तो शॉर्ट का यूज कर लो। अच्छा, अगर शॉर्ट का जो रेंज है उससे बड़ा नंबर स्टोर करना है तो उसके लिए आईएनटी है। अब आईएनटी का रेंज और ज्यादा है, मैं अभी ये डिटेल पूरा नहीं बताऊंगा, अगले वीडियो में मैं इस पे बात करूंगा। और अगर आईएनटी का जो रेंज है उससे भी बड़ा नंबर स्टोर करना है तो उसके लिए हम लॉन्ग का यूज करेंगे। सो, जैसे मोबाइल नंबर हो गया, अगर इतना बड़ा कोई नंबर है तो उसके लिए हम लॉन्ग का यूज करेंगे। सो आई होप क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से हम डेटा टाइप का यूज करते हैं। अब जैसे यहाँ देखो, मैंने इंटीजर टाइप का एक वेरिएबल ले लिया। अब अगर इसको मुझे प्रिंट करना है, so system dot out dot print L N, अब मैं इस नंबर को प्रिंट कर देता हूँ, क्या है, एक्स। ओके, अब अगर इस प्रोग्राम को मैं रन करता हूँ, कंट्रोल एस, और मैं इस प्रोग्राम को रन कर लेता हूँ। सो रन कैसे करेंगे, java सी, प्रोग्राम का नाम क्या है, demo dot java, enter, and then उसके बाद अगेन java, फिर डेमो। सो देखो आउटपुट क्या आ गया, 10। बट मान लो इस वेरिएबल के पहले मैंने आईएनटी लिखा है, बट इसमें मैं पॉइंट लगा दूं, जैसे मैंने स्टोर कर दिया 10.5, अब क्या होगा, सेव करते हैं प्रोग्राम को, फिर से कंपाइल करते हैं, java c demo dot java, और देखो एरर आ गया। एरर क्या आ गया, इनकम्पेटिबल टाइप्स, बोल रहा है possible lossy conversion from double to INT, और देखो यहाँ पे एरर भी दिखा रहा है, ठीक है। बोल रहा है कि भाई आपने वेरिएबल के पहले आईएनटी लिखा है, मतलब आपने बताया है कि एक्स में इंटीजर स्टोर करोगे, और कर क्या रहे हो, एक्स में पॉइंट वाला नंबर स्टोर कर रहे हो, ठीक है। सो आई होप क्लियर हो गया होगा। अब जैसे मैं एक और एग्जांपल देता हूं, जैसे मैं बाइट टाइप का वेरिएबल लेता हूं, ठीक है, और बाइट का मैंने रेंज क्या बताया था, minus one twenty eight to plus one twenty seven. चलो उस रेंज के बाहर का नंबर स्टोर करता हूं, जैसे मैंने कर लिया 3698, मैं सेव करता हूं, प्रोग्राम को रन करता हूं, कंपाइल करता हूं फिर से हमारा प्रोग्राम। अब देखो यहां पे incompatible types, possible lossy conversion from INT to byte. क्यों बता रहा है, क्योंकि हमने रेंज के बाहर का नंबर एक्स में स्टोर कर दिया है। हम एक्स में इंटीजर स्टोर तो कर सकते हैं, बट माइनस वन ट्वेंटी एट से वन ट्वेंटी सेवन रेंज के अंदर सिर्फ, ठीक है। तो चलो हम डेटा टाइप को कंटिन्यू करते हैं। तो अगर इंटीजर स्टोर करना है तो उनके लिए चारों डेटा टाइप है। अगला दो हमारा फ्लोट, एफ एल ओ ए टी और डबल, ये दोनों D O U B L E, ये दोनों रियल नंबर के लिए है। रियल नंबर क्या होता है? पॉइंट वाले नंबर्स। यानी अगर वेरिएबल में हमें पॉइंट वाला नंबर स्टोर करना है तो उसके पहले या तो हम फ्लोट लिखेंगे या डबल लिखेंगे। जैसे सपोज x में हमें आ, कोई पॉइंट वाला नंबर स्टोर करना है तो x के पहले क्या लिखेंगे? डबल। ठीक है, अब हम जो भी नंबर चाहें पॉइंट वाला, जैसे 36.369, सेव कर लेते हैं, रन करते हैं प्रोग्राम को, java c demo dot java and then java demo, देखो हमारा आउटपुट आ गया। ठीक है, उसी तरीके से फ्लोट का, फ्लोट का रेंज कम होता है, डबल का रेंज ज्यादा होता है। अगेन रेंज क्या होता है और कैसे काम करता है मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में बात करूंगा। सो, इन दोनों के बाद अगला हमारा डेटा टाइप है जिसका नाम है कैर। कैर किस लिए होता है? कैरेक्टर कांस्टेंट स्टोर करने के लिए, कैरेक्टर कांस्टेंट। अब कैरेक्टर कांस्टेंट नहीं पता तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके लिटरल वाला वीडियो देख लो। ठीक है, सो, मैं शॉर्ट में बता देता हूं, कोई भी एक सिंबल जो सिंगल कोटेशन के अंदर लिखा हो उसको कैरेक्टर कांस्टेंट बोलेंगे। जैसे अभी सिंगल कोटेशन के अंदर सिर्फ स्पेस है तो ये भी कैरेक्टर कांस्टेंट है। सपोज जैसे वन, वन कौन सा कांस्टेंट है? इंटीजर है वन, बट इसी वन को अगर सिंगल कोटेशन में लिख दिए तो ये भी क्या हो गया? कैरेक्टर कांस्टेंट। कोई भी सिंबल जैसे ए अगर सिंगल कोटेशन में लिखा है तो क्या है? कैरेक्टर कांस्टेंट। हाँ, अगर मल्टीपल लेटर तुम लिख देते हो सिंगल कोटेशन में तो एक गलत, एक कैरेक्टर कांस्टेंट नहीं होगा, सिर्फ एक सिंबल होना चाहिए। ठीक है, तो सपोज अगर किसी वेरिएबल में हमें कैरेक्टर कांस्टेंट स्टोर करना है तो उसके पहले हम क्या लिखेंगे? उसके पहले हम लिखेंगे कैर। तो जैसे कैर और सपोज कैर टी, ठीक है, अब इसमें कोई भी कैरेक्टर कांस्टेंट हमें स्टोर करना है, जैसे T assign with single quotation में हमने दे दिया हैश, हैश का सिंबल, ठीक है, ये भी कैरेक्टर कांस्टेंट है। अब अगर हम टी को प्रिंट करते हैं T, so java c demo dot java and java demo, देखो हैश प्रिंट कर दिया। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट डेटा टाइप है हमारा बुलियन। मैं इसको यहां लिख दे रहा हूं boolean, B double O L E A N. Boolean use होता है बुलियन कांस्टेंट के लिए। अब बुलियन कांस्टेंट जावा में दो ही है, पहला ट्रू लोअर केस में और दूसरा फॉल्स। यानी अगर वेरिएबल में हमें बुलियन कांस्टेंट स्टोर करना है ट्रू या फॉल्स, जैसे सपोज एक वेरिएबल है बी, इसमें हमें स्टोर करना है ट्रू या फॉल्स, तो इसके पहले क्या लिखेंगे हम? इसके पहले लिखेंगे बुलियन, और इसमें जो भी हमें स्टोर करना है, अगर ट्रू लोअर केस में होगा, ट्रू फॉल्स दोनों याद रखना, हमने ट्रू स्टोर कर लिया। अब अगर हम बी को प्रिंट करते हैं, बी सेव करते हैं प्रोग्राम को और फिर रन करते हैं, so java c demo dot java and java demo, देखो ट्रू। ठीक है, तो किसी भी वेरिएबल में अगर ट्रू या फॉल्स स्टोर करना है, ट्रू फॉल्स को हम बुलियन कांस्टेंट बोलते हैं, तो उस वेरिएबल के पहले बुलियन लिखेंगे। ओके, सो ये हमारे आठ डेटा टाइप हो गए, I N T, byte, short, long चार, फ्लोट, डबल छह, कैर, बुलियन एट। इन आठों को हम primitive data type बोलते हैं क्योंकि ये पहले से बने हुए हैं और बिल्कुल फंडामेंटल है, इन्हीं को मिला के हम बाकी सारे डेटा टाइप बनाते हैं। ठीक है, इसके अलावा अब हम बात कर लेते हैं नॉन प्रिमिटिव। सो जो हमारा दूसरा पोर्शन था नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप का, non primitive data type. So non primitive data type further तीन तरीके के होते हैं। सबसे पहला यूजर डिफाइंड डेटा टाइप। अब यूजर डिफाइंड डेटा टाइप क्या है, ऑब्जेक्ट का जब मैं कंसेप्ट पढ़ाऊंगा ऑब्जेक्ट और क्लास का, तो उसमें समझ में आ जाएगा यूजर डिफाइंड डेटा टाइप क्या है, ठीक है। बेसिकली ये रेफरेंस वेरिएबल होते हैं। सो, इसके एग्जांपल में हम लिख सकते हैं class and object, class and object, right. Second हमारा नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप होता है कंपोजिट टाइप, कंपोजिट टाइप। अब कंपोजिट टाइप दो ही हैं Java में, मैं एग्जांपल अगर लूँ तो पहला एरे, एरे पढ़ोगे अभी आगे, मैं उस पर वीडियो अपलोड करूंगा। और दूसरा है हमारा स्ट्रिंग, स्ट्रिंग भी हमारा कंपोजिट डेटा टाइप है, अभी मैं इसके बारे में बताऊंगा, राइट, स्ट्रिंग के बारे में। And third non primitive data type है हमारा डेटा स्ट्रक्चर, इस पे भी मैं आगे, बट अभी इसमें टाइम है। डेटा स्ट्रक्चर ये हमारा थर्ड टाइप का नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप है। इसके अगर एग्जांपल का बात करूं मैं तो जैसे queue, link list, linked list, ये सारे हमारे मैप्स हो गए एक्सेट्रा, ये सारे हमारे डेटा डेटा स्ट्रक्चर में आते हैं। तो चलो हम स्ट्रिंग की बात कर लेते हैं <coughs> क्योंकि स्ट्रिंग का सॉरी स्ट्रिंग का हम जनरली यूज करते हैं। सो, लिटरल में मैंने बताया था L I T E R A L, literal मैंने बताया था एक कांस्टेंट होता है और लिटरल पांच तरीके का होता है। पहला इंटीजर, अगर इंटीजर किसी वेरिएबल में स्टोर करना है तो मैंने अभी बताया कौन से डेटा टाइप यूज करेंगे। दूसरा रियल नंबर, मैंने उसके लिए भी बताया। तीसरा कैरेक्टर कांस्टेंट, मैंने अभी वो भी बताया। फोर्थ बुलियन कांस्टेंट, मैंने वो भी बताया। फिफ्थ है हमारा स्ट्रिंग कांस्टेंट। इन स्ट्रिंग कांस्टेंट क्या होता है, अगर नहीं जानते हो तो जाके पुराने वीडियोस देख सकते हो, फिर भी मैं बहुत शॉर्ट में बता देता हूं। कोई भी चीज अगर डबल कोटेशन में लिखी है, series of character written in double quotation, तो उसको स्ट्रिंग कांस्टेंट बोलेंगे। जैसे डबल कोटेशन में लिखा है हेलो, तो ये भी एक स्ट्रिंग कांस्टेंट है। इवन अगर डबल कोटेशन में वन भी लिखा है तो ये भी स्ट्रिंग कांस्टेंट है। अगर सिर्फ स्पेस भी है डबल कोटेशन में तो वो भी स्ट्रिंग कांस्टेंट है। सो डबल कोटेशन में कुछ भी लिख दो, पूरी कहानी लिख दो, वो स्ट्रिंग कांस्टेंट होगा। अब अगर किसी वेरिएबल में, सपोज हमारा str एक वेरिएबल है, अगर इसमें तो तुम्हें कोई स्ट्रिंग स्टोर करना है, जैसे यही स्टोर करना है वन, तो str के पहले कौन सा डेटा टाइप यूज करोगे? स्ट्रिंग। स्ट्रिंग का s अपर केस में होगा, ध्यान देना। बाकी सारे आठ डेटा टाइप जो मैंने प्रिमिटिव बताया था वो सारे लोअर केस में होंगे, बट स्ट्रिंग अकेला एक डेटा टाइप है जो प्रिमिटिव नहीं है, नॉन प्रिमिटिव में आता है, इसका s अपर केस में होगा। देखो मैं एग्जांपल दिखाता हूं। अब जैसे मान लो हमारे पास एक वेरिएबल है, एस टी आर ले लेता हूं, इसमें स्ट्रिंग स्टोर करना है, तो इसके पहले हम लिखेंगे स्ट्रिंग, राइट। अब इसमें जो भी तुम्हें सेम लाइन में भी कर सकते हो, अलग लाइन में भी कर सकते हो। So S T R assign with like I want to store hello world, ठीक है, एक्सक्लेमेटरी साइन के साथ। अब अगर इसे प्रिंट करना है तो system dot out dot print S T R. Save करते हैं प्रोग्राम को, रन करते हैं। So java c demo dot java and java demo, देखो हेलो वर्ल्ड आ गया। सो आई होप क्लियर हो गया होगा datatypes के बारे में। So thank you for watching this video. अगर इस वीडियो ने कुछ भी हेल्प किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। Thank you.